नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 न्यूज़। दोस्तों, अयोध्या में राम मंदिर बनने के बाद किस तरीके में देश में खुशी का माहौल था, लेकिन साथ साथ बता दें तो जितने भी यहाँ पर भक्त हैं उनकी आस्था कितनी ऊपर है ये आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि अयोध्या में देश का सबसे बड़ा धनुष जो है वो पहुंच रहा है और जिसकी लंबाई, उसका वजन जो है वो इतना ज्यादा है जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। और साथ साथ बता दें तो काफी भारी जो गधा है वो भी यहाँ पर पहुंच रही है। और यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दे दें तो अयोध्या में देश का सबसे बड़ा धनुष जो है वो आ रहा है। और बता दें इतना लंबा धनुष था कि रास्ते में नेशनल हाईवे पर भी वो तारों के बीच फंस जाता है, जिसे निकालने में इतनी ज्यादा दिक्कत आती है कि अफसरों तक को बुलाना पड़ता है। आपको बता दें कि अयोध्या में देश के सबसे बड़ा लंबा जो धनुष है और इसके साथ साथ जो बाण है वो स्थापित किया जाना है। धनुष की लंबाई लगभग 33 फीट है और वजन लगभग 3400 किलो है। धनुष के साथ 3900 किलो की गदा भी जो है यहाँ पर पहुंच रही है और गदा और धनुष बाण पंच धातु से बनाए गए हैं। इसे राजस्थान में सुमेरपुर के शिवगंज स्थित शीजी सनातन सेवा संस्थान ने बनवाया है। आपको बता दें कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय कहते हैं कि उन्हें सूचना मिलती है कि भक्त जो है वो धनुष और बाण लेकर आ रहे हैं और अभी फिलहाल ये भी तय किया जाना है कि इसे आखिर स्थापित कहाँ किया जाना है। अगर आपको श्री राम के धनुष बाण की बात करें तो जिसकी लंबाई 33 फीट है और ऊंचाई लगभग 26 फीट है। आपको बता दें धनुष का जो आयरन स्ट्रक्चर है वो लगभग 2200 किलो का बनाया गया है, जबकि पंच धातु आवरण जो है वो लगभग 1200 किलो है। कुल जो इसका वजन है वो 3400 किलो है, जिसे 20 कारीगरों ने बनाया है और बनाने के समय लगभग 75 दिन लगे हैं। और वहीं अगर आपको हनुमान जी की गदा की बात करें तो जिसकी लंबाई 26 फीट है और ऊंचाई 12 फीट है। अगर आयरन की बात करें, आयरन स्ट्रक्चर की, तो वो 2100 किलो है और पंचधातु आवरण की बात करें तो 1800 किलो है और कुल इसका वजन है 3900 किलो, जिसे भी बनाने में 75 दिन और 20 कारीगरों ने मिलकर ही बनाया है। आपको बता दें कि रास्ते में आते हुए हाई टेंशन तारों में जो है धनुष जो है इतनी ज्यादा लंबाई थी कि वो फंस जाता है। सबसे पहले पाली में हाईवे पर 72 फीट बालाजी से आ, कुछ आगे राम धनुष का रथ रोकना पड़ता है। वहां पर बनी हाई टेंशन तारों की जो लाइनें हैं और धनुष की लंबाई ज्यादा होने की वजह से हाई टेंशन तार से टकराते टकराते बच जाता है और यात्रा रोककर बिजली विभाग के लोगों को सूचना दी जाती है। हाईवे की जो टीम है वो पहुंचती है और इसके अलावा जो धनुष का जो रथ है उसे सड़क के किनारे लगाया जाता है ताकि किसी हादसे से बचा जा सके। आपको बता दें कि राम धनुष और गदा को तैयार करने में लगभग ढाई महीने का वक्त लगता है। सुमेरपुर के कारीगर कैलाश सुथार धनुष बाण और गदा के बारे में बताते कहते हैं कि भगवान श्री राम धनुष और भगवान श्री हनुमान की गदा बनाने का काम उनकी फर्म वास्तु आर्ट शिवगंज को मिला था। उन्होंने कहा कि साथी हितेश सोनी की देखरेख में 20 कारीगरों ने लगातार 75 दिन काम किया। कारीगरों ने ये कहा है कि यह उनके लिए गर्व की बात है, हर किसी को ऐसा सौभाग्य नहीं मिलता, हमें मिला तो लगकर इसे पूरा किया जाएगा। आपको लागत की बात करें तो धनुष बाण और गधा को बनाने के लिए राम भक्तों ने लगभग 35 से 40 लाख का दान दिया। आपको बता दें जो धनुष और बाण है और हनुमान जी की गदा है वो दान दिए पैसों से बनी है। इसकी प्लानिंग से लेकर तैयार होने तक सबका जिम्मा श्री राम भक्तों ने अपने कंधों पर ही लिया था। 12 जून को यात्रा निकालने से पहले भी लोगों ने चर्चा की, आगे रूपरेखा को आकार दिया। भक्तों ने इसके आर्थिक इसमें अपना सहयोग दिया और इसमें करीब लगभग 35 से 40 लाख का खर्चा भी जो है इसके अंदर आ गया। राशि इकट्ठा की गई और आयोजक गोपाल जी मंदिर के पुजारी रमेश पंडित, आयोजन के सूत्रधार रामलाल माली शिवगंज और कांतिलाल माली अठवाड़ा कैलाश सिरोही शामिल रहे। इसके साथ साथ राजस्थान में अयोध्या में राजस्थान से अयोध्या तक जो है पांच पड़ाव में एक यात्रा निकाली जाती है। इसमें पहला पड़ाव जो है बर में, दूसरा जयपुर में, तीसरा आगरा में, चौथा लखनऊ में और फिर पांचवा जो है पड़ाव जाकर अयोध्या में जो है वो खत्म होता है। हर पड़ाव में कई प्रमुख राजनेताओं और साधु संतों और आम लोगों ने इस गधा और धनुष का स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, इस खबर से आपको फिलहाल ज़रूर यहाँ पर ये ज़रूर समझ में आया होगा कि हिंदुस्तान के अंदर जो है जो भक्त हैं वो अपनी भक्ति किस तरीके से दिखाते हैं और यहाँ पर किस तरीके से अयोध्या के अंदर जो है राम मंदिर बनने के बाद अलग-अलग जगहों से जो भक्त हैं वो अलग-अलग किस्म की जो है यहाँ पर अपना जो सहयोग है वो यहाँ पर दे रहे हैं। और फिलहाल ये भी ज़रूर है कि अब कहीं ना कहीं ये धनुष बाण और ये गधा जो है ये आकर्षण का केंद्र जो है अयोध्या में ये भी बनने वाली है। आप सभी से निवेदन, वीडियो को शेयर करें, फिर जुड़ेंगे आप ट्वेंटी के ऊपर। तब तक के लिए जय।